हेलो गाईज, आज आचार उन्योबा भावेक का जनमे दिन है, तो अज उनके बारे में हम पूरा डीटेल जानते हैं, तो अगर हमारी चैनल पर आप नहीं हो तो सब्सक्राइब तर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ये वीडियो पर दोस्तों को आज ही सेयर क कर दीजिए ताके जो आचार उन्योबा भावेक के बारे में पूरा डीटेल जान सकें, समझ सकें और फिर जो वो भी दूसरों को बता सकें, तो सबसे पहले आचार उन्योबा भावेक के जनमें दिन की हारदिक सुप कामना है, और आप जहां भी रहें, खुश रहें, मस्त रहें, अपनी फैमिली में रहें, अपने दोस्तों में रहें, और स्वास्त रहें, तो सुरू कहते हैं हम आचार उन्योबा भावेक के बारे में, आचार उन्योबा भावेक का जनमें 11 सितेंबर 1895 इश्वी को हुआ था, और फिर कहां पर हुआ था, गागोदे पेन रायग आधी नेता थे, इसलिए परसिद्ध थे, इनको जो है, यानि कि अचार उन्योबा भावेक को भारत का राष्टी अध्यापक, और फिर महात्मा गाधी का अध्यात्मिक उत्रादिकारी समझा जाता है, और फिर बात कर ये परसिद्ध क्यों थे, तो ये इन्होंने एक चर्चा में थे, और अभी भी चर्चा में थे, और फिर ये परसिद्धी कारण भी है, इन्होंने जो है, अपने जीवन के आखरी वर्स, पोनार महराष्ट के आसरम में गुजारे, अगर इनकी मृत्यू की बात करें, तो इनकी मृत्यू जो है, 15 नॉमबर 1922 को हुआ था, और फिर कहां पर हुआ था, वर्धा में हुआ था, इनकी मृत्यू जो है, 15 नॉमबर 1922 को वर्धा में हुआ था, और फिर जो बात करें, इनको जो है, कौन-कौन पुरुषकार से, किस-किस पुरुषकार से सम्मानित गिया था, तो इन्हें जो है, यानि कि आचार इन्हों तरत ने पराब्द हुआ था ऐसे जालेज वाला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल जोगर्फी वताफता आपको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए यह वीडियो अपने दोस्तों को आज ही सेयर कर दीजिए ताकि जो है वह भी समझ सकें ज वीडियो में आज के लिए हैं तक आज के लिए शुक्रिया धन्यवाद